सौ रुपया पर लीटर है वो तेल की दाम। अब कहिए हम क्या बाइक में जाके टैंक में फूके और कहे जय श्री राम, तो क्या बाइक चलेगी?
नहीं चाहिए मोदी जी के नहीं चाहिए, ममता दी के ही फिर चाहिए।
Bengal की धरती से आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा, आप देख रहे हैं News World India. Bengal में आज News World India की टीम मौजूद है और लगातार जब तक मौजूद रहेगी, जब तक रिजल्ट यहां पर सामने नहीं आ जाता है, आखिरकार ममता दीदी को ममता मिलने वाली है लोगों की, या BJP का यहां पर वर्चस्व और मजबूत होता होता चला जाएगा। मेरे पीछे कुछ लोग हैं, इनसे बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब News World India की टीम Bengal में आई थी तो हर तरफ एक नारा लिखा हुआ था कि Bengal के लोगों को ही चाहिए Bengal की बेटी। तो Bengal की बेटी का भविष्य आगे क्या है वो इन्हीं लोगों से जानने की कोशिश करेंगे। नव युवा है, क्योंकि नव युवा की बात BJP सरकार बहुत करती है, तो ये क्या चाहते हैं, क्या सोचते हैं, इन्हीं से बात करते हैं। जिस तरीके से अब आने वाले समय में चुनाव है, बहुत नजदीक आ गए हैं चुनाव, क्या सरगर्मियां दिख रही हैं, क्या माहौल बन रहा है?
देखिए एक, एक बात बता देते हैं, ये जो माहौल है ये माहौल को उत्तप्त करने की कोशिश कर रहे हैं BJP, ठीक है। वो एक ही स्लोगन से ये माहौल को ख़राब करने की, बिगड़ने की कोशिश कर रहा है, वो है जय श्री राम। इनके अलावा ये सात साल की BJP और ये जो मोदी है, ये जो हेवी वेट नेता है, इन लोगों के पास और कुछ नहीं है जय श्री राम के सिवा। हमें एक बात बता दीजिए, इन लोगों ने सोनार बांग्ला का मुद्दा उठाया, आप सबने जानते हैं। अब मोदी अमित शाह दोनों आके यहाँ पर तफसीली भोजन कर रहे हैं। हमारे 1400 किलो पोस्तो जो है, पोस्तो हमारे खाने का चीज़, वो उनको देकर खा के जा रहे हैं और कह रहे हैं कि यहाँ उन्नयन नहीं हुआ। भैया 1400 रुपये किलो पोस्तो खा के जाके आप कह रहे हैं कि यहाँ उन्नयन नहीं हुआ, तब समझ लेना चाहिए आपकी खोपड़ी खाली है। ये समझ अमित शाह की खोपड़ी खाली है भैया, क्योंकि अगर आप महंगी चीज़ खरीदते हैं इसका मतलब आपके पास उन्नयन है, आपके पास पॉकेट मनी है, तभी तो आप खरीदेंगे ना।
किसकी किसकी खोपड़ी खाली है? चलिए ठीक है। अभी Mamtabenarjee ने जब जय श्री राम के नारे उनके सामने लगे थे, वो थोड़ी नाराज़ हो गई थी, तो उनको और आप लोगों को जय श्री राम के नारे से क्या दिक्कत है?
ओके, अब हम बता दे रहे हैं, हमें जय श्री राम के नारे से दिक्कत नहीं है, लेकिन स्थान काल पात्र ये डिपेंड करता है। आप अगर किसी मरे हुए के घर में जाकर कहेंगे जय श्री राम तो कैसा लगेगा भैया?
तो वहाँ पे तो कोई ऐसा था नहीं ना जहाँ पर Mamtabenarjee के सामने जय श्री राम के नारे लगाए गए थे, तो वहाँ पर तो प्रधानमंत्री मोदी खुद भी थे।
तो हम, तो, तो हमें आप बता दीजिए, एक पार्टी का स्लोगन, अब आप एक देवता को लेकर, एक देवतुल्य राम तो हमारे देवता है, हम पूजते हैं उन्हें घर घर में, रामनवमी होता है हमारे यहाँ, Bengal में तो कभी रामनवमी रुकी नहीं है, दुर्गा पूजा भी होता है, यहाँ ईद की अजान भी होती है और यहाँ पर रामनवमी भी होता है, हमने रोका तो नहीं कभी। क्यों क्यों इतना इतना क्यों जय श्री राम, जहाँ कहीं भी जाओ जय श्री राम कर देते हैं। अब बता दीजिए, हमारे यहाँ पर लड़कियों को हम सम्मान देते हैं, इसीलिए हम बोलते हैं जय सिया राम।
मतलब हम सिया को सम्मान देते हैं और राम के आगे बैठाते हैं। जैसे कि जैसे कि आप राजस्थान में चले जाए, वो कहते हैं राधे कृष्ण, क्योंकि वो लोग राधे को पहले सम्मान देते हैं। ये तो कृष्ण भी कह के गया है कि राधे को सम्मान दो, ये तो राम को भी पता है, राम ने भी कह के गया है कि सिया को सम्मान दो, फिर क्यों जय श्री राम?
आने वाले समय में अब Mamta banerjee का क्या कुछ होने वाला है, उनको जिताया जाएगा या क्या कुछ देखने को मिल रहा है?
हम बता देते हैं, एक निरपेक्ष युवा होने के नाते हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर Mamta banerjee की सरकार था, रहेगा और भविष्य में भी रहेगा, क्योंकि Mamta banerjee कभी आस्फालन नहीं करते भैया, बातें नहीं बनाते। वो कहते हैं कि हमें वोट में जिताओ, तृणमूल को सरकार में लाओ, हम उन्नयन करेंगे। कभी नहीं कहते हम पंद्रह लाख देंगे, कभी नहीं कहते हम पं-, मतलब और और प्रकल्प देंगे, लेकिन उन्होंने वोट में जीतने के बाद कन्याश्री दिए हैं, जो कि जो 18 साल के उम्र के छोटे लड़की है जिनको विवाह कर दिया जाता था फैमिली की तरफ से, अब वो नहीं होता बंगाल में। अब वो लोग पढ़ते हैं, बढ़ते हैं, लड़की पढ़ते हैं, बढ़ते हैं शान से, तभी तो बंगाल का नाम ऊंचा होता है। ये बात हम बोलना चाहते हैं।
ठीक है, आपने लड़कियों का जिक्र किया कि बंगाल में लड़कियों को बहुत ज़्यादा सम्मान दिया जाता है, लड़कियां भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि Mamta banerjee ने लड़कियों के लिए बंगाल में क्या कुछ किया है, बताइए।
कन्याश्री के लिए पच्चीस हज़ार दी है, रूपश्री के लिए पच्चीस हज़ार दी है, क्या कुछ नहीं किया लड़कियों के लिए। मतलब मोदी जी का ही मानना है अगर कोई जय श्री राम बोले तो है हम Hindu हैं, नहीं तो हम मतलब जय श्री राम को छोड़कर बाकी सारी देवी देवताओं को भूल जाए, यही बस कहना चाहते हैं।
तो जिस, हाँ बोलिए।
एक बात बताइए, हम क्या मतलब बातों का, बातों से पेट भरे या फिर खाना से पेट भरे? मोदी जी तो बातों से पेट भराते हैं हमें, तो फिर हमें खाना चाहिए, तो खाना दीदी देते हैं, ममता सरकार देते हैं। दो रुपया का चाल।
जिस तरीके से आपने सुना, हाँ बोलिए बोलिए।
और एक बात बताइए, हम जो कन्याश्री का बात करते हैं, हम यही कहना चाहेंगे, हम सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहे, हम पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं। कहीं पर है पच्चीस रुपया, पच्चीस हजार का देते हैं क्या? पच्चीस पैसा नहीं देते हैं।
तो जिस तरीके से आपने देखा, यहाँ पर और भी महिलाएं हमारे पास आ गई हैं, यहाँ पर और भी महिलाएं हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार Mamta banerjee ने महिलाओं के लिए क्या कुछ किया है, क्योंकि यहाँ के लोग ये बहुत जिक्र कर रहे हैं कि महिलाओं के लिए बहुत काम किया गया है। क्या नाम है आपका मैम?
शांतना भौमिक।
कहाँ से आई हैं आप?
मैं तमलुक से हूँ।
Mamta banerjee ने यहाँ क्या कुछ काम किया है महिलाओं के लिए?
सब कुछ किया है, क्या नहीं किया बोलिए सब। अब बोलिए ना, इतने दिन हम लोग पीछे पड़े थे, सही बात है, ये पीछे पड़े थे, कुछ भी नहीं था हम लोग के पास में। दीदी आके बोला, बोले कि देखिए आप लोग फ्रंट में आ जाइए, क्योंकि आप है संसार, फुल संसार, फुल फैमिली। मतलब हम, मेरा जो फैमिली है उसमें मैं पूरा फैमिली को रखती हूँ ठीक ठाक, है ना। तो दीदी यही बोला कि आप लोग उन सामने सामने आइए, आप लोग उन क्यों पीछे पड़ गए। तो दीदी ने कन्याश्री किया, दीदी ने आप रूपश्री किया, युवा साथी किया, दीदी ने क्या नहीं किया, युवश्री किया, सब कुछ, सब कुछ दीदी ने। दीदी का जो दृष्टि है ना, पूरा में एकदम पूरा छाँव रहता है, एकदम पूरा सबके ऊपर।
तो आप दीदी से खुश हैं,
बहुत बहुत।
परिवर्तन नहीं चाहते?
नहीं नहीं, कभी नहीं। खेला হবে। हाँ।
जिस तरीके से आपने सुना कि यहाँ पर परिवर्तन ये लोग नहीं चाहते हैं, और भी महिलाएं उनसे बात करेंगे कि मोदी सरकार ये कह रही है कि हम पश्चिम Bengal में आएंगे तो बिल्कुल कायाकल्प पलट दी जाएगी, लोगों का बहुत भला किया जाएगा।
नहीं चाहिए मोदी जी के नहीं चाहिए, ममता दी के ही फिर चाहिए।
ममता दीदी ही चाहिए।
हाँ, ममता दी के ही चाहिए।
भाई आप परिवर्तन
ठीक है, और भी हाँ, और भी लोग हैं, उनसे ही बात करेंगे। जी बोलिए।
कौन सी वाली परिवर्तन की बात कर रहे हैं आप? जो नमस्ते ट्रम्प के टाइम में गुजरात की जो स्लम्स थे उनको दीवार से टांग दिया गया, वो छुपा दिया गया, उस परिवर्तन की बात कर रहे हैं आप? वो क्या मॉडल गुजरात है, उस परिवर्तन की बात कर रहे हैं आप, या फिर उस परिवर्तन की जो हाथरस में हुआ था, एक बेटी को अंधेरे में, रात की अंधेरे में जला दी गई, उनके पिताजी को सरेआम गोली मार दी गई, उस परिवर्तन की बात कर रहे थे आप? हमारे परिवर्तन हो चुका है, हमारे परिवर्तन ममता दीदी से शुरू है और ममता दीदी पे ही खत्म है। हम परिवर्तन चाहते हैं, लेकिन हिंसा तक परिवर्तन नहीं।
ठीक है, ठीक है, परिवर्तन नहीं चाहते ये लोग, ठीक है। शुभेंदु अधिकारी फिर TMC क्यों छोड़ के गए, क्यों परेशानी है, ऐसी क्या परेशानी सामने आ गई कि उन्होंने TMC को छोड़ दिया?
उस सीबीआई के डर से, ठीक है, सीबीआई के डर से सीबीआई पीछे लगा दिया। जैसे इससे पहले जो ये था, क्या नाम, मुकुल रॉय, मुकुल रॉय, फिर जो मिथुन चक्रवर्ती है उसका बेटे का एक भोजपुरी लड़की, लड़की के साथ रेप केस में ये हुआ, ठीक है, वो जानते हैं सीबीआई इसके पीछे लगी है। और BJP तो एक वॉशिंग मशीन है, ठीक है, चोर लोग आएगा इधर से घुसेगा, वहाँ इधर वॉशिंग करके छोड़ देगा, ये तो वॉशिंग मशीन है। जैसे मित्रों बोलते हैं ना, मित्रों मंत्री प्रधानमंत्री जी मित्रों मित्रों बोल के सबको बुला लेते हैं, तो जानते हैं तो वॉशिंग मशीन रेडी करके है, जो यहाँ से चोरी करेगा कुछ करेगा हम यहाँ से घुसा देंगे, यहाँ पे लेके चले जाएंगे, यही तो करते हैं, ठीक है।
तो आ, सरकार ये भी कह रही है कि यहाँ पर आएंगे तो महंगाई कम की जाएगी।
महंगाई, महंगाई की आप बात कर रहे हैं भैया, आपके समक्ष ला देते हैं सबसे बड़ी महंगाई बाइक की तेल की महंगाई, पेट्रोल डीजल की जो महंगाई है वो आज आकाश छू रहा है। सौ रुपया पर लीटर है वो तेल की दाम। अब कहिए हम क्या बाइक में जाके टैंक में फूके और कहे जय श्री राम, तो क्या बाइक चलेगी? बाइक चलेगी क्या? बाइक चलेगी क्या?
मेन चीज है, सबसे मेन चीज है, मेन चीज है कि भाई
नहीं चलेगी ना, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तो फिर क्यों कहे जय श्री राम, क्यों कहे जय श्री राम? अब बता दीजिए।
आप BJP से बहुत नाराज लगते हैं।
नाराज तो है भैया, बाइक चलाते हैं तो अभी तो नाराज है, बाइक है हमारे जो है। अब बता दीजिए सात रुपये से दस रुपये हो गए एक बस की टिकट, हम क्यों दे दस रुपये टिकट?
चलिए ठीक है, क्या कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
बोल रहे हैं कांग्रेस के ज़माने में क्रूड ऑयल जो होता है वो कितना बैरल पड़ता है, ठीक है, उससे बहुत सस्ते में अभी क्रूड ऑयल का दिल घटाव चाह रहे, ठीक है, ठीक है। उसके बावजूद भी पे, पेट्रोल अभी नब्बे रुपए की है। ये तो जय श्री राम बोल दिया और बड़ा महंगाई कर दिया पेट्रोल का दाम, और जय श्री राम बोल दिया और बढ़ा दिया गैस का दाम, ठीक है। जय श्री राम बोल दिया, बढ़ा दिया खाना का, सब चीज़ का दाम, गैस का दाम, ठीक है। कांग्रेस के ज़माने में जितना क्रूड ऑयल अभी
ठीक है, मतलब आप Mamta banerjee से खुश हैं?
और हाँ, बहुत खुश है। और एक चीज बता रहे, और एक बोल रहे, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ यहाँ से तेल सप्लाई करते हैं नेपाल भूटान को, ठीक है।
Mamtabenarjee जिंदाबाद।
वहाँ पे पेट्रोल का दाम कम है, लेकिन भारत सप्लाई करते हैं यहाँ पे भारत का आम जनता को पेट्रोल महंगा में खरीदना पड़ता है। जो लोग ट्रक चलाते हैं वो नेपाल पे जाके पेट्रोल, नेपाल पे जाके डीजल भर के लेके आते हैं। ये ये क्या लॉजिक है बोलिए?
ठीक है, ठीक है, क्या कुछ कहना चाहते हैं आप, क्या कह रहे हैं?
अब कुछ साल पहले मोदी जी कह रहे थे कि गरीबी हटाओ, अब सबने जानते हैं गरीबी हटाओ कही थी। हमने क्या सोचा था कि वो हमें कैपिटलाइज करने के लिए ये बोल रहे हैं कि
तो मोदी जी तो ये कहते हैं हमेशा कि हम युवाओं का भविष्य आगे देख रहे हैं, आप क्यों खुश नहीं है मोदी जी से? वो यहाँ पे आएंगे, वो यहाँ पर आएंगे तो आपको नौकरी दी जाएगी ना।
बोल रहे भैया, बोल रहे। उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने क्या कहा था, गरीबी हटाओ, क्या थे कि नहीं? उन्होंने क्या किया, गरीबी हटाने के नाम पे स्लैम के आगे दीवार खड़ा कर दिए और इतना दाम बढ़ा दिए। आप डार्विन के एक विवर्तन का सूत्र है, क्योंकि जो डार्विन के विवर्तन का ये सूत्र है कि जो इकोलॉजी के साथ फाइट कर सकता है वही जीवित रह सकता है। अब उन्होंने क्या कर दिया इस सूत्र के मुताबिक, इतना दाम हाई कर दिया, इतना हाई कर दिया हर एक चीज़ के दाम कि जो लोग खरीद पाएंगे वो जीवित रहे, बाकी लोग मर जाए, तब हो जाएगा उनका गरीबी हटाओ। समझ गए? अब क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं भैया, अमित शाह की बात कर रहे हैं, क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं ना सब?
ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर क्रोनोलॉजी समझाई जा रही थी, लेकिन ऐसे में सिर्फ खेला होवे खेला होवे ही बोला जा रहा है। और साफ तौर पर आपने ये चीज़ देखी कि ये सभी नौजवान हैं, युवा हैं, लेकिन मोदी सरकार को ये यहाँ पर नहीं चाहते हैं। ये सिर्फ यही बोल रहे हैं कि Mamta banerjee यानी कि ममता दीदी के संग हम बहुत खुश हैं और आने वाले समय में ममता दीदी ही यहाँ पर जीतेंगी। ममता दीदी का समर्थन कर रहे हैं ये लोग, साफ तौर पर कह रहे हैं कि ममता दीदी को ही यहाँ पर विजयी बनाना है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।